नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रीति और आप देख रहे हैं APS MEDIA. उत्तर भारत का सबसे बड़ा त्यौहार यानी छठ पूजा की शुरुआत नहाए खाए से होती है। बता दें कि चार दिवसीय छठ पर्व का व्रत सभी व्रतों में सबसे कठिन होता है, इसलिए इसे आस्था के साथ सावधानी के साथ मनाया जाता है। दरअसल चार दिनों तक चलने वाला छठ का पर्व इस साल 28 अक्टूबर से प्रारंभ हो रहा है। छठ का पूजा का पर्व नहाए खाए से प्रारंभ होता है। समापन प्रातःकालीन सूर्य को अर्घ देकर होता है। इस पूजा के लिए तैयारी दिवाली पूर्व से ही शुरू हो जाती है। छठ पूजा में निर्जला व्रत रखकर छठी मैया और भगवान सूर्य की पूजा करते हैं। यह सबसे कठिन व्रत माना जाता है। आपको बता दें, इस व्रत के दौरान अगर आपको पीरियड्स हो जाए तो आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए और इस व्रत का समापन आप कैसे कर सकते हैं। अगर छठ का व्रत करने वाली किसी महिला को पीरियड्स आते हैं तो वह अपने पति से व्रत की सभी विधि करवा सकती है। जी हाँ, इस दौरान महिला खुद और उसका पति दोनों ही इस व्रत रख सकते हैं और साथ ही पूरी पूजा पाठ विधि विधान के साथ महिला न करके उसका पति कर सकता है। इसके साथ ही अगर पति दूर है, घर में किसी महिला सदस्य से आप किसी महिला से छठ पूजा विधि करा सकते हैं। तो इस जानकारी में फ़िलहाल इतना ही। ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए हमारे चैनल APS MEDIA के साथ जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें, जिससे कि हमारी सभी वीडियोस के अपडेट भी आपको मिलते रहें।